नमस्कार दोस्तों, मैं शिवांश दुबे Learning Book पे आप सभी का स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ आप सभी लोग अच्छे होंगे। दोस्तों, Learning Book पे 1000 सब्सक्राइबर पूरे हो गए हैं और आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद दिल से सपोर्ट करने के लिए, और उम्मीद करता हूं कि आगे भी लोग आप लोग ऐसे ही सपोर्ट करते रहेंगे। तो चलिए वीडियो के बारे में बात करते हैं। और मध्यकालीन इतिहास पर ये हम लोग का बारहवां वीडियो है, जिसके अंतर्गत हम लोग चोल साम्राज्य को कवर कर रहे हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो एक बार फिर से कहना चाहूँगा कि आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, दोस्तों को भी शेयर करिए, Learning Book फैमिली को और बड़ा बनाइए। चलिए क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो विजयनगर साम्राज्य पे हम लोग का दूसरा वीडियो है और अंतिम वीडियो है। दो लेक-, दो वीडियो है विजयनगर साम्राज्य पे। इससे पहले जो हिस्ट्री मध्यकालीन इतिहास पे जो वीडियो था, ग्यारहवां वीडियो, वो विजयनगर साम्राज्य पे पहला वीडियो था और ये दूसरा है। चलिए प्रश्न पढ़ते हैं। विजयनगर साम्राज्य की वित्तीय व्यवस्था की मुख्य विशेषता क्या थी? ऑप्शन ए अधिशेष लगाना, ऑप्शन बी भू राजस्व, ऑप्शन सी बंदरगाहों से आमदनी, ऑप्शन डी मुद्रा प्रणाली। तो दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन बी के साथ जा रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल सही है, भू राजस्व। विजयनगर साम्राज्य की वित्तीय व्यवस्था की मुख्य विशेषता भू राजस्व थी, यानी विजयनगर साम्राज्य जो, जो आधारित है, जिसकी वित्त व्यवस्था आधारित थी, वो भू राजस्व पर आधारित थी। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। दूसरा क्वेश्चन है, अठवर्ण का क्या मतलब है? ऑप्शन ए भू राजस्व विभाग, ऑप्शन बी भू राजस्व, ऑप्शन सी आयात कर, ऑप्शन डी वाणिज्य कर। तो दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन ए के साथ जा रहे हैं भू राजस्व विभाग, तो आप लोग सही है। और विजयनगर साम्राज्य के जो वित्तीय व्यवस्था थी वो भू राजस्व पे ही आधारित थी और इसको अठवर्ण कहा जाता था। ध्यान रखिएगा, काफी बार एग्जाम में पूछा जाता है और इसको आप लोग विशेषकर विजयनगर साम्राज्य से उठने वाले कई महत्वपूर्ण क्वेश्चन में से एक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। कृष्णदेव राय के दरबार में अष्टदिग्गज कौन थे? ऑप्शन ए आठ मंत्री, ऑप्शन बी आठ तेलुगु कवि, ऑप्शन सी आठ महान सेनापति, ऑप्शन डी आठ परामर्शदाता। तो दोस्तों विजयनगर साम्राज्य से जो, अ, कई प्रश्न उठते हैं उनमें से ये भी क्वेश्चन भी काफी बार पूछा जाता है। आप लोग के सामने से भी ये क्वेश्चन कई बार गया होगा। तो अगर आप लोग ऑप्शन बी के साथ जा रहे हैं आठ तेलुगु कवि, तो आप लोग बिल्कुल सही है। अष्ट दिग्गज आठ तेलुगु कवियों से संबंधित है। कहा जाता है कि इस काल में तेलुगु साहित्य अपनी पर, पराकाष्ठा तक पहुंच गया था। मतलब तेलुगु साहित्य के लिए ये काल स्वर्ण काल माना जाता है कृष्णदेव राय का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
सरकी सुल्तानों के शासनकाल में निम्न स्थानों में से किसे पूर्व का सिराज या सिराज हिंद कहा जाता है? Option A Agra, option B Delhi, option C Jaunpur, option D Varanasi. दोस्तों, काफी बार ये क्वेश्चन पूछा गया एग्जाम में। तो दोस्तों, अगर आप लोग ऑप्शन सी जौनपुर के साथ जा रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल सही हैं, जौनपुर इज राइट आंसर. और जौनपुर आपका उत्तर प्रदेश में स्थित है। इसकी स्थापना आप लोग बताइए किसने की थी? तुगलक वंश के ही शासनकाल में इसकी स्थापना हुई थी। इतना मैं हिंट आपको दे दे रहा हूँ, बाकी आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए जौनपुर नगर की स्थापना किसने की थी और किसकी याद में की थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। कल्हण की रजत रंगनी, जिसे सही अर्थों में पहला ऐतिहासिक ग्रंथ होने का गौरव प्राप्त है, को किसने आगे बढ़ाया? ऑप्शन ए बिल्हण एवं मेरुतुंग, ऑप्शन बी बिल्हण एवं मम्मट, ऑप्शन सी जोनराज एवं मेरुतुंग, ऑप्शन डी जोनराज एवं श्रीवर। तो दोस्तों, अगर आप लोग ऑप्शन डी के साथ जा रहे हैं जोनराज एवं श्रीवर, तो आप लोग बिल्कुल सही हैं। कल्हण कश्मीरी इतिहास तथा विश्वविख्यात ग्रंथ रजत रंगनी के रचयिता थे। जोनराज भी कश्मीर के ही इतिहासकार थे, जो कि इन्होंने रजत रंजनी को आगे बढ़ाया। चलिए छठे क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अपनी मदुरा विजय या वीर कमपराय चरित्र कृति में अपने पति के विजय अभियानों का वर्णन करने वाली कवित्री थी। Option A Bharati, option B Ganga Devi, option C Varadambika, option D Vijjika. तो दोस्तों, अगर आप लोग ऑप्शन बी के साथ गंगा देवी के साथ जा रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल सही हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। बहमनी राज्य की स्थापना की थी, कई बार क्वेश्चन ये एग्जाम में पूछा गया है। ऑप्शन ए अलाउद्दीन हसन बहमन शाह हसन गंगू ने, ऑप्शन बी अली आदिल शाह ने, ऑप्शन सी हुसैन निजाम शाह ने, ऑप्शन डी मुजाहिद शाह ने। तो दोस्तों, अगर आप लोग ऑप्शन ए के साथ जा रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल सही है। बहमनी राज की स्थापना अलाउद्दीन हसन बहमन शाह हसन गंगू ने की थी। और बहमनी राज की स्थापना कई बार पूछ लिया जाता है किस वर्ष हुई थी, तो इसकी स्थापना तेरह सौ सैंतालीस में हुई थी और उस समय मोहम्मद बिन तुगलक का शासनकाल था, मतलब समानांतर रूप से मोहम्मद बिन तुगलक शासन कर रहे थे जब बहमनी राज की स्थापना हुई थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। दोस्तों, क्वेश्चन के साथ जो भी एक्स्ट्रा आपको बताया जाता है फैक्ट, वो कहीं ना कहीं एग्जाम में कई बार पूछा जाता है, तो इसलिए आपको बता दिया जाता है, उसको भी आप लोग ध्यान से पढ़िए, सुनिए और मन करे तो कहीं नोट कर लीजिए। अगर आप लोग नोट बना रहे हैं उसको नोट्स करते हुए चलिए, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसका आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए आठवां क्वेश्चन पढ़ते हैं। वैदिक ग्रंथों के प्रसिद्ध भाष्यकार सायण निम्न में से किस एक काल में सक्रिय थे? ऑप्शन ए चोल राज्यकाल, ऑप्शन बी गुप्त राज्यकाल, ऑप्शन सी सातवाहन राज्यकाल, ऑप्शन डी विजयनगर राज्यकाल। तो दोस्तों, अगर आप लोग ऑप्शन डी के साथ जा रहे हैं विजयनगर राज्यकाल, तो आप लोग बिल्कुल सही हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में कौन सा प्रसिद्ध युद्ध हुआ? ऑप्शन ए पानीपत का प्रथम युद्ध, ऑप्शन बी खानवा का युद्ध, ऑप्शन सी पानीपत का द्वितीय युद्ध, ऑप्शन डी तालीकोटा का युद्ध। तो दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन डी के साथ जा रहे हैं तालीकोटा का युद्ध, तो आप लोग बिल्कुल सही हैं। पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में तालीकोटा का प्रसिद्ध युद्ध हुआ था। तालीकोटा का युद्ध पंद्रह सौ पैंतीस पैंसठ ईस्वी में दक्कन के सल्तनतों और विजयनगर साम्राज्य के बीच लड़ा गया था और इस युद्ध में विजयनगर साम्राज्य की हार हुई थी और जिसके साथ विजयनगर साम्राज्य का पतन हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। कश्मीर का शासक जो कश्मीर का अकबर नाम से जाना जाता है वह है option A Shamsuddin Shah, option B Sikandar Butkishan, option D Haider Shah, option D Zainul Abidin. काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। और अगर आप लोग ऑप्शन डी के साथ जा रहे हैं जैनुल आब्दीन, तो आप लोग बिल्कुल सही हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। कृष्णदेव राय ने आमुक्त माल्याद काव्य की रचना किस भाषा में की? Option A Sanskrit, option B Tamil, option C Telugu, option D Kannada. तो दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन सी के साथ जा रहे हैं तेलुगु, तो आप लोग बिल्कुल सही है, C is the right answer. यह पुस्तक नागरिक व सैनिक प्रशासन के विषय से संबंधित है। जो बुक आप ये काव्य आमुक्त माल्याद जी जिसकी रचना कृष्णदेव राय ने की है, यह बुक सैनिक व नागरिक प्रशासन के विषय में संबंधित है। और जैसा कि आप सभी जानते हैं कृष्णदेव राय तुलु वंश से संबंधित थे और इनके शासनकाल में पुर्तगाली यात्री डोमिंगो पायस आया था। तो ये चीजें भी पूछी जाती हैं साथ ही साथ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। कृष्णदेव राय का राजकवि था? Option A Pedatra, option B Timmaya, option C Tenali Ramakrishna, option D इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन ए के साथ जा रहे हैं पेदात्रा, तो आप लोग बिल्कुल सही हैं, इज द राइट आंसर. चलिए तेरहवें क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इनमें से किसे आंध्र भोज भी कहा जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कई बार रिपीट होता है एग्जाम में। Option A Krishnadevaraya, option B Rajendra Chola, option C Harihar, option D Bukka. तो दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन ए के साथ जा रहे हैं कृष्णदेव राय, तो आप लोग बिल्कुल सही हैं, A is the right answer. Krishnadeva Raya ने 1509 से पंद्रह सौ उनतीस ईस्वी तक शासन किया और ये तुलु वंश से संबंधित है और इन्होंने उपाधि धारण की थी आंध्र भोज, अभिनव भोज, आंध्र पितामह आदि। कई बार एग्जामों में अलग अलग नाम से पूछ लिया जाता है, तो आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा। आंध्र भोज, अभिनव भोज, आंध्र पितामह आदि उपाधि धारण की थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। विजयनगर के किस शासक को आंध्र पितामह भी कहा जाता है? Option A Devaraya first, option B Devaraya second, option C Krishnadevaraya first, option D इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन सी कृष्णदेवराय फर्स्ट के साथ जा रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल सही है। याद रखिएगा ये कृष्णदेवराय तुलु वंश से संबंधित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
किसका शासनकाल तेलुगु साहित्य का क्लासिक युग माना जाता है? Option A Rajaraja, option B Devaraya first, option C Devaraya second, option D Krishnadevaraya first. तो दोस्तों आप लोग ऑप्शन डी के साथ जा रहे हैं, कृष्णदेवराय फर्स्ट, आप लोग बिल्कुल सही है। तेलुगु साहित्य का जो क्लासिकल युग या स्वर्ण काल कृष्णदेवराय के शासनकाल को माना जाता है और इनका शासनकाल था 1509 से पंद्रह तक, 20 सालों का शासनकाल था, काफी शक्तिशाली शासनकाल था इनका। चलिए सोलहवें क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। कृष्णदेवराय ने लिखित में से किसका निर्माण नहीं कराया? ऑप्शन ए कृष्ण स्वामी मंदिर, ऑप्शन बी विट्ठल स्वामी मंदिर, ऑप्शन सी हजारा स्वामी मंदिर, ऑप्शन डी मीनाक्षी मंदिर। तो दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन डी के साथ जा रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल सही हैं। कृष्णदेवराय ने मीनाक्षी मंदिर का निर्माण नहीं कराया था। मीनाक्षी मंदिर का निर्माण पांड्यन राजा कुलशेखर ने कराया था और ये मदुरै में स्थित है। बाकी जो ऊपर ए बी सी तीन मंदिर है, कृष्ण स्वामी मंदिर, विट्ठल स्वामी मंदिर, हजार स्वामी मंदिर, इसका निर्माण कृष्णदेव राय ने कराया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। किस पुस्तक में कृष्णदेव राय अपनाए गए राजनीतिक प्रशासनिक सिद्धांतों का वर्णन मिलता है? Option A Amuktamalyada, option D Manucharitram, option C Parijata Apaharanam, option D Madura Vijay. तो दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन ए आमुक्त माल्याद के साथ जा रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल सही हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। विजयनगर के किस शासक ने विवाह कर जैसे अलोकप्रिय करों को समाप्त कर दिया? Option A Devaraya first, option B Devaraya second, option C Krishnadevaraya, option D Sadashiv Raya. तो दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन सी कृष्णदेव राय के साथ जा रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल सही है, C is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। किस युद्ध को विजयनगर साम्राज्य के शानदार युग का अंत माना जाता है? तो दोस्तों ऊपर भी हम लोगों ने डिस्कस किया है। अगर आप लोग ऑप्शन सी तालीकोटा का युद्ध के साथ जा रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल सही है और ये युद्ध पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में लड़ा गया था। तालीकोटा का युद्ध पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में दक्कन के सल्तनतों और विजयनगर साम्राज्य के बीच लड़ा गया था, जिसमें विजयनगर साम्राज्य की हार हुई थी और इसी के साथ विजयनगर साम्राज्य के शानदार युग का अंत माना जाता है। ध्यान रखिएगा, तालीकोटा का युद्ध पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में लड़ा गया है, काफी बार एग्जाम में पूछा गया है। चलिए बीसवीं क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। किस यात्री ने तालीकोटा युद्ध पंद्रह सौ पैंसठ के बाद विजयनगर साम्राज्य का भ्रमण किया और इसे राजकीय नगर के विनष्ट वैभव वैभव पर टिप्पणी की? Option A Nilo Niccolo da Conti, option B Domingo Paes, option C Fernao Nuniz, option D Caesar Frederick. तो दोस्तों अगर आप लोग सीजर फ्रेडरिक डी के साथ जा रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल सही हैं। डोमिंगो पायस ने कृष्णदेवराय के शासनकाल में यात्रा की थी, जो कि पुर्तगाली यात्री थे। चलिए इक्कीसवें क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
विट्ठल स्वामी का मंदिर किस देवता को समर्पित है? ऑप्शन ए विट्ठल के रूप में विष्णु को, ऑप्शन बी विट्ठल के रूप में शिव को, ऑप्शन सी विट्ठल के रूप में गणेश को, ऑप्शन डी विट्ठल के रूप में कार्तिकेय को। तो दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन ए के साथ जा रहे हैं विट्ठल के रूप में विष्णु को, तो आप लोग बिल्कुल सही है, A is the right answer. चलिए बाईसवें क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। मदुरा का मीनाक्षी मंदिर का निर्माण कराया था। ऑप्शन ए मदुरा के पांड्य शासकों ने, ऑप्शन बी मदुरा के मुस्लिम शासकों ने, ऑप्शन सी मदुरा के नायकों ने, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन सी मदुरा के नायकों के साथ जा रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल सही हैं, C is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। विजयनगर काल में ग्रामीण शासकीय इकाई पर शासन के लिए बारह व्यक्तियों का नियुक्त किया जाता था, जिससे कहा जाता था option A Nayankar, option B Ayankar, option C Rai, option D Gaud. तो दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन बी के साथ जा रहे हैं आयंकार, तो आप लोग बिल्कुल सही है, B is the right answer. चलिए चौबीसवें क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। शिष्ट का अर्थ है ऑप्शन ए भूमि कर, ऑप्शन बी संपत्ति कर, ऑप्शन सी आयात शुल्क, ऑप्शन डी व्यावसायिक कर। तो दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन ए भूमि कर के साथ जा रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल सही है, शिष्ट कर का अर्थ है भूमि कर। चलिए पच्चीसवें क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। विजयनगर साम्राज्य में सैनिक विभाग किस नाम से जाना जाता था? ऑप्शन ए कदाचार, ऑप्शन बी अठवण, ऑप्शन बी वेशवेग, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों आप लोग अगर ऑप्शन ए के साथ जा रहे हैं कदाचार, तो आप लोग बिल्कुल सही हैं, A is the right answer. Vijayanagar साम्राज्य में सैनिक विभाग को कदाचार के नाम से जाना जाता था और अठवण संबंधित है भू राजस्व से। चलिए छब्बीसवें क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अहमदाबाद की स्थापना किसने की थी? Option A Ahmad Shah first, option B Mohammad Shah, option C Mahmud Begada, option D इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन ए के साथ जा रहे हैं अहमद अहमद शाह फर्स्ट, तो आप लोग बिल्कुल सही है, A is the right answer. सत्ताईसवां क्वेश्चन है, महमूद बेगड़ा किस राज्य से, किस राज्य का प्रसिद्ध सुल्तान था? तो दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन बी गुजरात के साथ जा रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल सही है, महमूद बेगड़ा गुजरात का एक प्रसिद्ध। दोस्तों आज का आखिरी क्वेश्चन अट्ठाईसवां क्वेश्चन, अदीना मस्जिद कहाँ स्थित है? ऑप्शन ए जौनपुर में, ऑप्शन बी बंगाल में, ऑप्शन सी गुजरात में, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन बी बंगाल में जा रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल सही है, अदीना मस्जिद बंगाल में स्थित है या लखनौती से कुछ किलोमीटर दूरी पर स्थित है। दोस्तों वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप लोग ऐसे ही चैनल को सपोर्ट करते रहिए। आप लोग का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much.